पंजाब में बीस हजार सरकारी स्कूल हैं, यहाँ पे तो हजार के करीब हैं। पंजाब में बीस हजार सरकारी स्कूल हैं और सारे सरकारी स्कूलों के अंदर एक साथ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ काम शुरू हो गया। बहुत बुरा हाल है वहाँ भी, जैसे पहले दिल्ली में होता था वहाँ भी शुरू हो गया। बिकॉज हमारी आइडियोलॉजी है कि देश को अगर हमें बदलना है तो हम चार लोग जो बैठे हैं स्टेज पे हम नहीं बदल सकते, हम तो बहुत छोटे लोग हैं। देश को तो आप ही लोग बदलोगे। और आप लोगों को सशक्त करने के लिए, आप लोगों को एम्पावर करने के लिए शिक्षा सबसे बड़ा हथियार है। तो जो जो देश अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं दे, दे सकता वो तरक्की नहीं कर सकता। जो काम पचहत्तर साल में होना चाहिए था वो अब होने लगा है। ऊपर वाले का शुक्र है अब तो होने लगा है। और मैं समझता हूँ कि ये जो शिक्षा को ठीक करने का सिलसिला है धीरे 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 तेजी से फैलेगा। अब सब लोग बाकी सरकारों को भी लगने लगा है कि शिक्षा को बदलना चाहिए। अब कोई सरकार ये नहीं कह सकती, कोई पार्टी ये नहीं कह सकती कि ये हो नहीं सकता। पहले सरकारें कहती थी यार सरकारी स्कूल ठीक नहीं हो सकते, सरकार गवर्नमेंट कैनॉट रन स्कूल्स। हमने दिखा दिया गवर्नमेंट कैन रन स्कूल्स। और हमने ये भी दिखा दिया कि जो सरकार स्कूल नहीं चला सकती वो सरकार क्या चलाएगी फिर? जिस सरकार से स्कूल नहीं चलते वो सरकार क्या चलाएगी फिर? स्कूल चलाना, स्वास्थ्य सेवाएं देना, अच्छा इलाज करना, ये तो बेसिक जिम्मेदारी है किसी भी जिम्मेदार सरकार की। नहीं तो हम टैक्स किस बात का देते हैं? लाखों करोड़ों रुपए का टैक्स देते हैं, किस चीज़ का टैक्स देते हैं? इसीलिए तो देते हैं कि हमें अच्छी शिक्षा मिलेगी, अच्छी बिजली मिलेगी, अच्छा पानी मिलेगा, अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं मिलेगी। हर चीज़ को प्राइवेट सेक्टर को दे दोगे तो फिर एक दिन सरकार को भी दे दो प्राइवेट सेक्टर।